इस वीडियो से पहले हम आपके लिए प्रणशेशन के जो सीरीज हमने आपके लिए स्टार्ट किया है कहाँ पर वर्ड को पढ़ने में हमें दिक्कत होती है हमें अच्छे सूस वर्ड को नहीं पढ़ पाते हैं वहीं पर हमारा इंपेशन डाउन होता है So that kind of solution we want to give you that's why we have come with this video लेकिन इस वीडियो से पहले हम आपके लिए लेटर A, लेटर B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N कहाँ पर silent जा रहा है इस सारे वीडियोस हम आपके लिए already, we have already made हम already बना चुके है लेकिन अगर आप इस चैनल के लिए नए हो सबसे पहले इस चैनल को subscribe कीजिए, bell icon को दबाईए ताकि जब भी हम आपके लिए कोई नया वीडियो upload करें तो उसका notification आपको मिले और आप घर बेटे अच्छे से बना शेशन की सीरीज को पड़ पाए So students, let's start our video Because हमने already अपने कहा था, पहले ही कहा था कि words ऐसे चीज है, कि जहाँ पर भी हम words को पड़ते है और अच्छे से ठीक तरह से नहीं पड़ते है वहीं पर हमारा impression down होता है So that kind of solution we want to give you That's why we have start this series और इस वीडियो में हम आपके लिए लेटर O कहां पर silent जाता है That kind of things we want to tell you So let's start our video हमारा first rule है लेटर O कहां पर silent जाता है So हमारा first rule है अगर दिये गए शब्द में, दिये गए वर्ड में O के बाद यू आता है वहां पर O silent हो जाता है Let's see some example Our first example is young अब ध्यान से देखिए young Y-O-U-N-G O के बाद यू आ रहा है हमने O का pronunciation नहीं किया Young Then double, trouble, cousin, rough, tough and enough 7 examples we have given you अब 7-7 example को ध्यान से देखिए O के बाद यू है हमने O का pronunciation नहीं किया है सिर्फ हमने जो sub words को जिस तरह से पढ़ा जाता है उसी तरह से पढ़ा है उपको बिल्कुल pronunciation नहीं किया है एक बाद फिर से उसारे example देख लेते है Young Double Trouble Cousin Rough Tough And Enough Now let's see rule number 2 Rule number 2 What does rule number 2 tell to us? Rule number 2 हमें क्या कहता है? अगर O के बाद E आता है या O के पहले E आता है Once again I want to repeat O के पहले या O के बाद अगर E आता है वहाँ पर भी Later O silent जाता है Let's see some example Our first example is People ध्यान से देखिए P-E-O-P-L-E यहाँ पर O के पहले E है हमने O को silent रखा है People P-E-O-P-L-E Then Amoeba Amoeba का spelling ध्यान से देखिए A-M-O-E-B-A यहाँ पर O के बाद E आ रहा है हमने O को silent रखा है Amoeba Then Leopard Jepharthy And Estrogen ध्यान से देखिए सारे spelling को We have given you P-E-O example People Amoeba Leopard Jepharthy Estrogen Now rule number 3 What does rule number 3 tell to us Rule number 3 हमें क्या कहता है अगर दिये गए वर्ड में जब कोई Later O के बाद Vengeance हो अगर दिये गए वर्ड में Later O के बाद Vengeance हो और Vengeance के बाद A, E, I और U आता है स्वर आता है A, E, I, U यह स्वर आता है वहाँ पर भी Later O silent हो जाता है Example देखे के तो ध्यान से पता चलेगा Chocolate अब ध्यान से देखिए Later O के बाद Vengeance है L है और L के बाद दुबारा A आ रहा है हमने O को silent रखा है Chocolate Then Catholic Catholic को भी ध्यान से देखिए C, A, T, H, O L, I, C Catholic इसको लोग solution बोलते है Students वो solution नहीं है solution Then Pollution इसको भी लोग pollution बोलते है ये भी pollution नहीं है pollution है Then Colonel अब पाचों स्वेलिंग को ध्यान से देखिए Chocolate एक बार किर से में repeat करता हूँ Chocolate Catholic Solution Pollution and Colonel ओके गाईस ये तीन रूल थे जहां पर later ओ silent जा रहा है I hope guys आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी अगर वीडियो अच्छी लगी है तो इसे like कर दीजिए चैनल को subscribe कर जिए ताकि जब भी हम नया वीडियो बनाए आप घर बेटे अच्छे से English पढ़ पाए और एक जानकरी देना चाता हूँ अगर आप बहुत अच्छा fluent English चीखना चाते हो तो हमारे इस चैनल YouTube में IOC Institute आप सर्च कीजिए और हमारे description पर जाकर सारी जानकरी लीजिए और इस वीडियो के comment box में भी देखिए पहली जो comment होगी वहाँ पर हमने सारी जानकरी आपके लिए लिखी है कि किस तरह से आप इस कोर्स को purchase कर सकते हो और बहुत नॉर्मल प्राइज में आप घर बैठे English पढ़ सकते हो विकोज हमारे classes में online, offline both the courses are available अगर आप offline आना चाते हो so most welcome in our IOC Institute we will make you speak English लेकिन अगर आप different kinds of area different kinds of cities and states and different kinds of countries में रहते हो so don't worry about that now हम technology के era में रहते है तो इस technology के वज़े से मैं आपके घर पर आ सकता हूँ आपके घर पर आकर आपको अच्छे से एसे लेके Z हमने बिलकुल basic से पढ़ाना स्टार्ट किया है थाकि जब कभी भी आपको तकलिप ना हो so guys thank you very much for watching this video keep watching, keep learning thank you